आज हम सीखेंगे Cellulitis के बारे में। Cellulitis एक आम और गंभीर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। Cellulitis में त्वचा में सूजन व लालिमा आ जाती है जो छूने पर गर्म लगती है और उसको छूने पर दर्द भी महसूस होता है। यह रोग शरीर के दूसरे भागों में काफ़ी तेज़ी से फैलता है। Cellulitis संक्रमण आमतौर पर एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता। Cellulitis में आमतौर पर टांगों के निचले हिस्से की त्वचा अधिक प्रभावित होती है, हालांकि यह चेहरे पर और शरीर के किसी भी हिस्से पर हो सकता है। Cellulitis आमतौर पर त्वचा की ऊपरी भाग पे होता है। तो अब इस डायग्राम की हेल्प से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि Cellulitis कौन सी लेयर में होता है। तो सबसे त्वचा की ऊपर वाली लेयर को हम एपिडर्मिस बोलते हैं क्योंकि वो डर्मिस के ऊपर होती है। मेडिकल में एपी का मतलब ऊपर होता है और हाइपो का मतलब नीचे। तो एपिडर्मिस, डर्मिस और हाइपोडर्मिस त्वचा की तीन लेयर के नाम है। एपिडर्मिस जो है वो ऊपरी भाग होता है, उसके नीचे डर्मिस होती है जो कि कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसके अंदर खून की नलियाँ और नसें होती हैं। उसके नीचे जो फैट की लेयर होती है उसको हम हाइपोडर्मिस बोलते हैं। इस फैट की लेयर को हम सबक्यूटेनियस टिश्यू भी बोलते हैं। जो येलो कलर की आप फैट की लेयर देख रहे हैं जो मसल के ऊपर बैठी है, इसी लेयर के अंदर Cellulitis का इन्फेक्शन फैलता है। तो डेफिनेशन के हिसाब से it is a non suppurative. Non suppurative means इसके अंदर पस नहीं आती, और जब पस आती है तो स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया की वजह से आती है, मतलब Cellulitis तब तक एब्सेस बन जाती है। तो it is a non suppurative invasive infection. Skin के अंदर अल्सर होगा, ब्रीच होगा, टीयर होगा, उसी की वजह से जो सतह पर बैक्टीरिया होंगे वो अंदर जाएंगे और इस एडिपोज टिश्यू यानी इस फैट की लेयर में जो येलो कलर की है, इस सबक्यूटेनियस फैट के अंदर इन्फेक्शन करेंगे, invasive infection in subcutaneous tissue. एक और चित्र के माध्यम से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि ये सबक्यूटेनियस टिश्यू कहाँ होता है। तो येलो कलर का जो आप टिश्यू देख रहे हैं ये सारा फैटी टिश्यू है और इस फैट के अंदर, एडिपोज टिश्यू के अंदर ही हमारा Cellulitis इन्फेक्शन होता है। ये तीसरी लेयर पे आता है एपिडर्मिस और डर्मिस के बाद। इसके बाद कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म की किस वजह से Cellulitis होता है, ये जनरली एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया की वजह से होता है। स्ट्रेप्टोकोकस के कई स्ट्रेन होते हैं जिसमें से जो ग्रुप ए होता है स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेनीज बीटा हिमोलिटिकस, इसकी वजह से Cellulitis का इन्फेक्शन होता है। अगर इसके अंदर एब्सेस दिखने लग जाए तो यानी उसके अंदर स्टेफाइलोकोकस ऑरियस भी मिलके उसके अंदर पस प्रोड्यूस कर रहा है। क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस की वजह से भी यह हो सकता है। अगर क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस भी इसके अंदर एडअप हो जाए तो ये Cellulitis भयंकर यानी कॉम्प्लिकेटेड नेक्रोटाइजिंग फेशियाइटिस बन सकती है, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा।
सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, किस वजह से cellulitis हुई? इंजरीज की वजह से, यानी जो हमारी त्वचा की सतह है उसके ऊपर अगर टीयर है, ब्रीच आया, स्क्रैच लगी, उसकी वजह से, और बाइट्स यानी स्नेक बाइट और स्कॉर्पियन बाइट, इन दोनों बाइट्स की वजह से भी cellulitis हो जाता है। अब जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं कि cellulitis शरीर की किसी भी त्वचा पे हो सकता है, लेकिन जो कॉमन साइट है वो है पैरों पर, फेस पर और स्क्रोटम पर ये ज़्यादातर देखा जाता है। उसके बाद अब ये cellulitis हुआ कैसे, उस बैक्टीरिया ने आखिर क्या किया? सो बैक्टीरिया ने रिलीज़ किए ऐसे प्रोडक्ट्स जिनका नाम है स्ट्रेप्टोकाइनेज, हेल्यूरोनिडेजेस और प्रोटीएजेस एंजाइम। ये एंजाइम प्रोटियोलिटिक एंजाइम होते हैं जो प्रोटीन को लाइसिस कर देते हैं, प्रोटीन को तोड़ देते हैं। ये एंजाइम एक्चुअली कनेक्टिव टिश्यू के कोलेजन फाइबर्स को ब्रेक डाउन कर देते हैं, जिसकी वजह से ये बैक्टीरिया और अंदर स्प्रेड हो जाते हैं और बैक्टीरिया ईजिली सबक्यूटेनियस फैट तक पहुंच जाते हैं। उसके बाद ये टिश्यू डिस्ट्रक्शन करते हैं, टिश्यू की इंजरी करते हैं, जिसकी वजह से सरफेस पे अल्सर दिखने लगता है। अब वो एक्चुअली दिखता कैसा है? नंबर वन, जिस त्वचा पर cellulitis हुई उसके अंदर सूजन हो जाएगी, वो स्वेल हो जाएगी, उसके अंदर सीरस फ्लूइड भर जाएगा, इसी को बोलते हैं हम एडिमेटस फ्लूइड। उसके बाद इसी वजह से उसके अंदर इचिंग होगी। Number two, with all signs of inflammation, वो त्वचा के अंदर सूजन होगी, उस त्वचा का कलर हो जाएगा शाइनी रेड और वो हो जाएगी बहुत ही पेनफुल। उसके बाद जो बैक्टीरिया उधर प्रेजेंट थे वो जाएंगे लिम्फ वेसल के अंदर, लिम्फ वेसल से वो पहुंच जाएंगे लिम्फ नोड्स तक और लिम्फ नोड्स पहुंचने के बाद लिम्फ नोड्स में कर देंगे सूजन, तो सॉफ्ट इन्फेक्शियस स्वेलिंग देखने को मिलेगी लिम्फ नोड्स की, जो कि पेनफुल होगी। उसके बाद बैक्टीरिया एक्सोटॉक्सिन्स और साइटोकाइन्स भी रिलीज़ करते हैं, जिसकी वजह से पूरे खून के अंदर ये एक्सोटॉक्सिन्स फैल जाते हैं, जिसकी वजह से पेशेंट को होगा ज़्यादा तेज़ बुखार और साथ ही साथ हेडेक। उस पेशेंट को नोजिया भी हो सकती है और वॉमिटिंग भी हो सकती है। हाई ग्रेड फीवर के साथ उस पेशेंट को चिल्स भी होंगे। अब हम बात करते हैं डब्ल्यू बी सीज़ की, यानी इम्यून सेल्स की। इम्यून सेल्स का जो रोल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्यूट इन्फेक्शन के अंदर न्यूट्रोफिल्स का जो रोल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये इम्यून सेल्स डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करेंगे स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया को, जिसकी वजह से जो नॉर्मल डब्ल्यू बी सी काउंट होता है चार हज़ार से ग्यारह हज़ार पर एम एम क्यूब, ये जाएगा बढ़ और इसको हम ब्लड टेस्ट के अंदर नोट भी कर सकते हैं। अब cellulitis का इलाज क्या है? Number one, complete bed rest necessary है। नंबर टू, cellulitis जिस त्वचा पे हुआ है उसके ऊपर हम मैगसल्फ की ड्रेसिंग कर सकते हैं। Mag sulph means glycerin magnesium sulphate M G S O four की ड्रेसिंग, जो कि स्वेलिंग को कम करती है। जो सीरस फ्लूइड की वजह से स्वेलिंग हुई थी ये उसको कम कर देती है। नंबर थ्री, तो Cellulitis होने पर और त्वचा पे जो इन्फेक्शन ऐसे बढ़ रहा हो और स्वेलिंग हो रही हो, जिसमें से पेन हो रहा हो और बुखार भी हो, ऐसी कंडीशन में क्लिनिक या हॉस्पिटल जाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि वहीं first line of treatment start होता है। तो हॉस्पिटल जाकर जो फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है वो है intravenous crystalline penicillin ten lakhs unit, जिसको हम आईएम भी दे सकते हैं या इंट्रावीनस भी दे सकते हैं, मस्कुलर भी दे सकते हैं, जो कि सिक्स आवरली देना होता है। ये इंजेक्शन हम छः से सात दिनों के लिए भी दे सकते हैं अगर सीवियर Cellulitis है तो, वरना एक दो दिन के लिए ये काफ़ी है। उसके बाद हमें ओरल टैबलेट्स देनी होती हैं। अब ओरल टैबलेट्स के अंदर हम पेनिसिलिन का ही डेरिवेटिव जो कि है फ्लूक्लोक्सासिलिन पाँच सौ एम जी दिन में तीन बार पाँच से सात दिनों के लिए देते हैं। क्लैरिथ्रोमाइसिन जो कि एक मैक्रोलाइड है और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय कर सकता है, पाँच सौ एम जी दिन में दो बार पाँच से सात दिनों के लिए। और तीसरे नंबर पे ऑगमेंटिन, इनमें से कोई भी आप प्रेफर कर सकते हो। ऑगमेंटिन six twenty five M G जिसके अंदर एक सौ पच्चीस एम जी क्लोवल्कुनेट एसिड है और पाँच सौ एम जी अमोक्सिसिलिन है। ये क्लोवल्कुनिक एसिड बैक्टीरिया के उन एंजाइम्स को डिस्ट्रॉय करते हैं जो बैक्टीरिया खुद के बचाव के लिए बनाते हैं, जैसे कि बीटा लैक्टमेज एंजाइम, तो उसको डिस्ट्रॉय करते हैं। तो इन टोटल ये जो तीन दवाइयाँ हैं ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जैसे स्टेफाइलोकोकस और स्ट्रेप्टोकोकस को डिस्ट्रॉय कर देती हैं। ये ट्रीटमेंट पाँच से सात दिनों के लिए चलता है और इतने दिन में ये एक्यूट इन्फेक्शन ख़त्म हो जाता है। तो ये डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है जो बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करते हैं। उसके बाद सपोर्टिव ट्रीटमेंट, जैसे कि हाई फीवर होगा तो उसके लिए एंटीपायरेटिक यानी पैरासीटामोल, उसके बाद एनसेड्स पेन किलर्स देने पड़ सकते हैं। आप पेन किलर्स में आप कोई भी प्रेफर कर सकते हैं, जैसे कि डिक्लोफिनेक फिफ्टी एम जी या आइब्यूप्रोफेन फोर हंड्रेड एम जी, या फिर आप काइमोरल फोर्ट भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर तो आपको चाहिए कि पेन भी रिड्यूस हो जाए और उसके साथ हीलिंग भी हो जाए तो आप काइमोरल फोर्ट प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर काइमोट्रिप्सिन है। उसके बाद इतनी सारी गोलियां देने के बाद पेट के अंदर दर्द होना निश्चित है, तो उसके लिए एंटासिड दिया जाता है या पीपीआई दिया जाता है। पीपीआई में आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि रैबेमैक या फिर पैंटॉप, उसके साथ मिला हुआ होगा डोमपेरिडोन, तो पेशेंट को वॉमिटिंग भी नहीं होगी। अब नंबर नाइन्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको Cellulitis की त्वचा में पस दिख जाए तो उस पस को बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप पस को वैसे ही छोड़ देंगे, एंटीबायोटिक्स का ट्रीटमेंट करेंगे तो वहाँ एंटीबायोमा हो सकता है। तो उस पस को निकालना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए आप लोकल इन्फिल्ट्रेशन कीजिए, लोकल एनेस्थीसिया का, और उसके बाद स्टैब इंसीजन दीजिए। जो पस का सबसे ऊपरी भाग है उसके ऊपर आप स्टैब इंसीजन दीजिए बीपी ब्लेड से, और उसके बाद ड्रेन कर दीजिए उस पस को। अब हम बात करेंगे कि अगर इस cellulitis का इलाज नहीं किया तो क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। तो नंबर वन मैंने लिख रखा है एब्सेस फॉर्मेशन की पस बन सकती है। तो पस क्यों बनेगी? स्टार्टिंग में तो इन्फेक्शन जो था वो सीरस फ्लूइड से भरा हुआ था, मतलब उसमें कोई पस नहीं थी, लेकिन लेटर ऑन स्टेफाइलोकोकस ऑरियस इसके अंदर एडअप हो जाता है, जिसकी वजह से पस बननी शुरू हो जाती है। नंबर टू, नेक्रोटाइजिंग फेशियाइटिस। तो ये एक ऐसा इन्फेक्शन है जिसकी मोर्टेलिटी रेट सेवेंटी परसेंट है, मतलब सौ में से सत्तर आदमी को ये होने पर डेथ हो जाती है। तो ये एक हाईली विरुलेंट स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेनीस की वजह से होता है। इसके अंदर एक्सटेंसिव नेक्रोसिस हो जाती है, मतलब जो हमने सबक्यूटेनियस फैट देखा था वो टोटली डेड हो जाता है और जो उसके ऊपर की स्किन है वो भी पूरी डेड हो जाती है। ये हाईली स्प्रेडिंग इन्फेक्शन है, अगर ये एक पार्ट में हुआ होगा स्किन के तो ये फैलता जाएगा। तो इसको ट्रीट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर हॉस्पिटलाइजेशन और सारी ही ड्रग्स इंट्रावीनियस देनी पड़ती हैं। नंबर थ्री, cellulitis के अंदर हाई ग्रेड फीवर, जो कि मैं बता चुका हूँ कि फीवर हो सकता है, चिल्स के साथ हो सकता है, क्योंकि जो एक्सोटॉक्सिन्स रिलीज होते हैं जो वो पूरे ब्लड के अंदर फैल जाते हैं, इसी कंडीशन को हम टॉक्सेमिया बोलते हैं, तब फीवर हो जाता है। अब मैं यहाँ एक लास्ट पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ कि यूँ तो ये cellulitis किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, लेकिन 40 प्लस एज के अंदर ये ज़्यादा कॉमन है। उसके बाद उन पर्सन्स के अंदर जिनकी इम्यूनिटी वीक है और उन पेशेंट्स के अंदर जिनके ब्लड के अंदर शुगर लेवल हाई है, यानी डायबिटीज़ के पेशेंट, ऐसे पेशेंट्स को cellulitis होना ज़्यादा आम बात है। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मैं मिलूँगा फिर किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.